हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जब भी हम अपने IRCTC ऐप में लॉगिन करते हैं तो हमको एक एरर आता है, invalid user ID, invalid user. इस प्रॉब्लम को हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं, यही सब कुछ इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें और ये घंटे के निशान को भी दबा दें ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहें। और ये देखिए, ये मैं अपने अकाउंट में लॉगिन कर रहा हूँ और ये मैं अपना यूज़र नेम डाल रहा हूँ यहाँ पर, और ये मैं अपना पासवर्ड भी यहाँ पर डाल रहा हूँ। और जैसे ही हम लॉगिन पर क्लिक करते हैं, ये देखिए, तो हमको कुछ ऐसा एरर आ जाता है। इस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं, यही सब कुछ इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। आप फॉरगॉट यूज़र नेम पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे अपनी जो आपने email id रजिस्टर की थी IRCTC account में, वो email id डाल दीजिए और ये नीचे अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल दीजिए और ये कैप्चा कोड डालकर ये सबमिट पर क्लिक कर दीजिए। अगर आपको अपनी email id नहीं पता कि आपने कौन सी email id रजिस्टर की थी और तो आप अपना यूज़र नेम, मैंने इसके लिए एक और वीडियो बना रखा है, वो वीडियो देखकर आप अपनी यूज़र नेम निकाल सकते हैं। उस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और ये मैं अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल रहा हूँ और ये डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद ये कैप्चा कोड डाल दीजिए। ये यहाँ पे लिखा हुआ है जो F E F R F E R G, ये ऐसे ही डाल दीजिए और उसके बाद ये सबमिट पर क्लिक कर दीजिए। और ये हमारी यूज़र नेम है जो हमारे मोबाइल नंबर पर भी आ जाएगा, जो मोबाइल नंबर हमने रजिस्टर किया था, और हमारी जीमेल आईडी पर भी हमारा यूज़र नेम आ जाएगा। मेरा मोबाइल नंबर इस मोबाइल में नहीं है, इसलिए मेरा ये जीमेल में मैं देखूंगा मेरे यूज़र आईडी। आप यहाँ से बैक हो जाइए और अपना जीमेल खोल लीजिए। ये देखिए, ये नोटिफिकेशन भी कोई नहीं आया मेरे को, पर आप अपना जीमेल खोल लीजिए। और ये देखिए, ये सबसे ऊपर मेल आया हुआ है। और ये देखिए, ये मेरी यूज़र आईडी आ गई है पर अब 520। इस तरह से आप भी अपनी पहले तो यूज़र आईडी निकाल लीजिए और इसके बाद आप अपना फिर से IRCTC ऐप खोल लीजिए और यहाँ पे अपना यूज़र नेम डालकर फॉरगॉट पासवर्ड पर क्लिक कर दीजिए।
और ये ऊपर आप अपना यूज़र नेम डाल दीजिए और ये नीचे डेट ऑफ बर्थ अपने डाल दीजिए। और यहाँ पे कैप्चा लिखा हुआ है, ये कैप्चा डाल दीजिए, D A F G G जो लिखा हुआ है ऐसे ही बिल्कुल डाल दीजिए। और इसके बाद ये नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिए। और ये हमको वेरिफिकेशन कोड आएगा, ये आपके मोबाइल नंबर पर भी आएगा जो आपने रजिस्टर किया था, और ये आपकी email id पर भी आएगा। ये मैं अपनी, ये देखिए, ये हमको नोटिफिकेशन भी आ गया है। ये मैं अपनी email id खोल रहा हूँ और ये देखिए, ये मेरे को वन टाइम पासवर्ड आया है, ये छियानवे बाई तिरसठ। इस पासवर्ड को आप कहीं पे लिख लीजिए या याद कर लीजिए। और इसके बाद आप अपना फिर से irctc app खोल लीजिए और यहाँ पे वो पासवर्ड, वन टाइम पासवर्ड डाल दीजिए। और उसके बाद ये नीचे न्यू पासवर्ड लिखा है, यहाँ पे अपना कोई भी पासवर्ड बना लीजिए और कंफर्म पासवर्ड में वही पासवर्ड डाल दीजिए। और ये अपना पासवर्ड डालने के बाद ये कैप्चा कोड भी डाल दीजिए और फिर सबमिट कर दीजिए और ये आपका पासवर्ड चेंज हो जाएगा। और इसके बाद आप अपने अकाउंट में लॉगिन कीजिए पासवर्ड डालकर। और ये नीचे कैप्चा कोड डाल दीजिए, ये यहाँ पे लिखा हुआ है Y E W G X G, ये ऐसे ही डाल दीजिए बिल्कुल। और इसके बाद लॉगिन पे क्लिक कर दीजिए। और ये देखिए, ये हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है। अब हमको वो इनवैलिड यूज़र आईडी नहीं आया है। और यहाँ पे आप अपना कोई भी पिन बना लीजिए और ये ओके पे क्लिक कर दीजिए और सबमिट कर दीजिए। ये देखिए, ये हमारा अकाउंट खुल गया है। अब इस तरह से आप भी अपनी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए।